हेलो डियर स्टूडेंट, एक क्वेश्चन है जो ये कह रहा है कि positively charged ring is in Y Z plane with its centre at origin. देखो ये x axis है, वाई एक्सिस है और ये जेड एक्सिस है। जो आपकी रिंग है वो वाई जेड प्लेन में रखी हुई है और एक पॉजिटिव टेस्ट चार्ज जो है इसके सेंटर पे रखा, ओरिजिन पे रखा हुआ है और उसको x axis के अलॉन्ग रिलीज कर दिया गया है, तो उसकी speed पे क्या फ़र्क पड़ेगा। सबसे पहले तो मैं वाई जेड प्लेन में एक रिंग बनाता हूँ। तो मैंने वाई जेड प्लेन में एक रिंग बना दी। ओके, आप समझ गए कैसे रखी हुई है रिंग वाई जेड प्लेन में। देखो ये वाई है और ये जेड है, इस प्लेन में रखी हुई और पॉजिटिवली चार्ज रिंग है, तो पॉजिटिव चार्ज है। यहाँ से मैंने एक, अ, टेस्ट चार्ज को रिलीज़ कर दिया। रिलीज़ कर दिया है तो मैं जानता हूँ कि किसी भी रिंग के लिए अगर उसके सेंटर पर पोटेंशियल निकाला जाए तो वो के क्यू अपॉन आर होता है और इन्फाइनाइट पे जाके वो ज़ीरो हो जाता है। और यहाँ से किसी भी डिस्टेंस एक्स पे अगर मैं पोटेंशियल लिखता हूँ तो वो K Q upon root R square plus X square होता है। मैं देखता हूँ कि जैसे जैसे एक्स बढ़ता है, मतलब जैसे जैसे मैं सेंटर से दूर जाता हूँ वैसे वैसे पोटेंशियल डिक्रीज होता जाता है। पोटेंशियल अगर मैं सेंटर से उसको छोड़ता हूँ तो ऐसे डिक्रीज होता जाएगा, इन्फाइनाइट तक जाते जाते वो ज़ीरो हो जाएगा। continuously potential डिक्रीज हो रहा है, डिक्रीज। आप लोग जानते हो कि जो पॉजिटिव चार्ज होता है, पॉजिटिव चार्ज का नेचर क्या होता है? Positive charge has a nature to move from high potential to low potential. High potential से लो पोटेंशियल की तरफ जाने की नेचर होती है। तो इसका जो नेचर है इसके अकॉर्डिंग ये यूँ जाना चाहता है और हम इसको इधर ही भेज रहे हैं, नेचर के अकॉर्डिंग जा रहा है। इधर continuously इस पर एक इलेक्ट्रिक फील्ड लग रहा है और उस इलेक्ट्रिक फील्ड के कारण इसकी speed लगातार बढ़ती जाएगी, क्योंकि इस पर इसी डायरेक्शन में, जिस डायरेक्शन में ये मूव कर रहा है उसी डायरेक्शन में लगातार एक फोर्स लगता जाएगा। F is equals to Q E and electric field जो है इसका लगातार आ, इस तरह से चेंज होगा। किसी भी रिंग के लिए अगर मैं इलेक्ट्रिक फील्ड का ग्राफ ड्रॉ करता हूँ तो ऐसा ग्राफ होता है। तो पहले इलेक्ट्रिक फील्ड बढ़ता है, देन फिर वो कम होता है, लेकिन लगता वो हमेशा इसी तरफ है, ऑलवेज इसी डायरेक्शन में लगता जाएगा, जिसके कारण वो उसको एक्सेलरेट करता जाएगा, इसकी speed को continuously बढ़ाता जाएगा। तो डिक्रीजिंग पोटेंशियल की तरफ जा रहा है अपना चार्ज, इसलिए लगातार इसका जो speed है वो इंक्रीज होगा। आपको आपके क्वेश्चन का आंसर मिला होगा। Thank you so much and God bless you.